नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ धर्मवीर सतीजा, Meri Kheti Sachi Kheti में आपका स्वागत है। आलू की फसल एक मोटी कमाई देने वाली फसल बन सकती है। आलू की फसल से अच्छी पैदावार लेने के लिए कुछ बातों का ध्यान बहुत ही ज़रूरी है। एक एकड़ से आपने साढ़े तीन सौ, चार सौ बैग पचास किलो वाले पैदावार लेनी है तो उसके लिए फसल को किसी भी समय पर कोई भी स्ट्रेस, कोई भी प्रॉब्लम नहीं आने देनी चाहिए, चाहे वो पानी हो, इंसेक्ट कंट्रोल हो या बीमारी हो। पानी की कमी तो कभी नहीं आने देनी चाहिए। शुरू में कम पानी चाहिए, फिर जब पौधे बड़े हो जाते हैं बीस पच्चीस दिन के बाद पानी तो हल्का देना होता है, लेकिन जल्दी जल्दी देना होता है। फूल आने पर या यूँ कहें कि आलू बनते समय, आलू मोटा होते समय पानी की कमी नहीं आने देने चाहिए। पौधे हरे भरे, रसदार और बहुत ज़्यादा हो जाते हैं, पूरा खेत भर जाता है, तो बीमारी और इंसेक्ट्स भी तो काफ़ी आकर्षित होते हैं, नुकसान बहुत ज़्यादा कर सकते हैं, बीमारियां बहुत ज़्यादा नुकसान कर सकती हैं, बच के रहना चाहिए। बचाव के लिए पहले ही कार्रवाई शुरू कर दें, खेत को चेक करते रहो और टाइमली स्प्रे करते रहो। बस यही एक फार्मूला है बचाव का, भरपूर पैदावार का। अपना फार्मूला भी बताऊंगा, वीडियो अंत तक देखें। आलू की फसल में ज़्यादा इंसेक्ट्स और बीमारियां तो नहीं लगती, लेकिन जो बीमारियां लगती हैं एकदम से बहुत ज़्यादा नुकसान कर सकती हैं। अर्ली ब्लाइट, लेट ब्लाइट आ जाए, ध्यान ना दें तो हफ्ते के अंदर पूरा खेत ख़त्म हो सकता है, बहुत नुकसान हो सकता है। इंसेक्ट्स में एफिड्स आते हैं, रस चूसने वाले, वाइट फ्लाई भी आती है। अच्छा, बीटल, लीफ फोल्डर अटैक करते हैं तो पत्तों को खाते हैं। वैसे आलू जो है ना, एसिडिक सॉइल पसंद करता है। पाँच से लेके साढ़े छः पी एच बहुत अच्छी होती है आलू के लिए, लेकिन हरियाणा पंजाब की ज़मीनों की पीएच जो है ना वो आठ के लगभग है। ज़्यादा पीएच से potato स्कैब आता है। Sulphur, single super phosphate, gypsum का प्रयोग खुलकर करना चाहिए। इनके प्रयोग से ज़मीन की पीएच वैल्यू भी कम होती है और खेत भी भुरभुरा होता है। वैसे ज़्यादा प्रॉब्लम है ना जो खेत से ही आती है। जिस खेत में पिछले साल आलू बोया हो, बीमारी आई हो, तो उसमें आलू ना लगाएं। वैसे तो खेत को बदल बदल कर ही आलू लगाना चाहिए। शुरू में एफिड्स, लीफ फोल्डर, बीटल ये इंसेक्ट ना अटैक कर सकते हैं, तो पहले स्प्रे में रस चूसने वाले इंसेक्ट्स और पत्ते खाने वाले, पत्तों में छेद करने वाले इंसेक्ट्स, दोनों के लिए सिस्टेमिक और कॉन्टैक्ट इंसेक्टिसाइड्स का प्रयोग जरूरी है। मैंने सौ ग्राम thiomethoxame प्रति एकड़, उसके साथ साथ neem oil चार ग्राम प्रति लीटर ऑफ पानी, मतलब कि एक एकड़ में छह सौ से सात सौ मिलीलीटर neem oil का प्रयोग किया है। इससे रस चूसने वाले और पत्ते खाने वाले इंसेक्ट्स लंबे समय तक कंट्रोल में रहेंगे। फिर आगे सर्दी आ जाएगी तो रस चूसने वाले कीड़ों का प्रकोप कम हो जाता है, तो प्रॉब्लम कम हो जाएगी।
आप जो है ना thiomethoxame ना करना चाहें तो imidacloprid भी कर सकते हैं। ये भी रस चूसने वाले कीड़ों के लिए काफ़ी जो है ना अच्छा माना गया है। सत्रह पॉइंट आठ परसेंट वाला सौ एम एल प्रति एकड़ कर सकते हैं। एक सत्तर परसेंट वाला भी आता है दानेदार, उसकी डोज तीस ग्राम प्रति एकड़ है। और अगर आपको neem oil नहीं मिलता तो आप deltamethrine डेसिस के नाम से भी आता है, हंड्रेड एम एल सौ एम एल प्रति एकड़ के हिसाब से कर सकते हो, या alfamethrine भी सौ एम एल प्रति एकड़ के हिसाब से करते हो, या फिर chlorocyper आता है पचास प्लस पाँच परसेंट वाला, वो भी सौ एम एल प्रति एकड़ के हिसाब से आप यूज़ कर सकते हो। अगर एफिड्स रस चूसने वाले कीड़ों के अलावा आपको दूसरे पत्ते खाने खाने वाले कीट दिखते हैं तो थोड़ा बीमारियों की भी बात कर लेते हैं, फिर कंट्रोल के लिए Fungicide स्प्रे की भी बात करूंगा, कुछ दो और ग्रोथ प्रमोटर की बात करूंगा जो मैंने प्रयोग किए हैं बढ़वार के लिए, हरियाली के लिए। मेन तीन बीमारियों की बात करूंगा शॉर्ट में। अर्ली ब्लाइट थोड़ा बाद में आती है, लेट ब्लाइट थोड़ा पहले आ जाती है, 80 से 90 परसेंट तक नुकसान कर सकती है। इन दोनों बीमारियों के स्पोर्स या स्क्लेरोशिया जो पिछले साल की फसल में जो आलू बच जाते हैं या फसल के जो अवशेष रह जाते हैं उनको ऊपर पलते हैं, बढ़ते हैं और फिर मौका आने पर नई फसल को यहाँ पर अटैक करते हैं, हवा पानी के साथ ज़्यादा अटैक करते हैं। ये जो आप देख रहे हो ये सिम्टम्स अर्ली ब्लाइट के सिम्टम्स हैं, मैं बड़ा करके दिखाता हूँ। ये अर्ली ब्लाइट के सिम्टम्स हैं, पत्तों के ऊपर हैं और ये इसका लाइफ साइकिल है। सीज़न में कई बारी ये कई बार ये स्पोर्ट्स है ना, नया नया इसको अटैक हो गया है तो ये जो दोबारा पत्तों से के ऊपर अटैक करके फिर दोबारा हवा पानी से दोबारा फिर अटैक करते हैं और सेकेंडरी स्प्रेड होता है और पूरे खेत में ये फैल जाता है। आलू को भी इन्फेस्ट करते हैं, ज़्यादा नमी में ज़्यादा फैलते हैं, बार बार फैलने से ये सर्कल होने से बहुत ज़्यादा नुकसान होता है, हफ्ते के अंदर सारी फसल नुकसान हो सकती है। अब थोड़ा लेट ब्लाइट के बारे में बताता हूँ। ये लेट ब्लाइट का लाइफ सर्कल है, इसका भी ऐसे होता है, पुराने आलू के ऊपर ये जो पल पलते हैं, फलते फूलते हैं, फिर ये यहाँ पर माइसीलियम बड़ा होता है, उस आलू में ही ग्रोथ करता है, फिर नई फसल को ये अटैक करता है और बार बार ज़्यादा नमी में ये फिर फैल जाते हैं। ये इसके सिम्टम्स हैं, थोड़ा बड़ा करके दिखाता हूँ। ये लेट ब्लाइट के सिम्टम्स हैं। लेट ब्लाइट की बीमारी अगर आ जाए और मौसम अनुकूल हो तो एक हफ्ते के अंदर ही सारा खेत ख़त्म कर सकती है। लेट ब्लाइट और अर्ली ब्लाइट का लाइफ साइकिल लगभग एक जैसा ही है। तीसरी बीमारी ब्लैक स्कर्फ, इसको कैंकर भी कहते हैं। ये देखो, ये आलू के ऊपर ना इस तरह से हो जाता है। और ये जो है राइजोक्टोनिया सोलेनाई, ये इस फंगस के कारण होता है। जो राइजोक्टोनिया सोलेनाई फंगस होती है ना, जो साइकिल साइकिल लगभग वैसा ही है और धान में, जीरी में जो शीत ब्लाइट फैलती है ना, वो भी राइजोक्टोनिया सोलेनाई से फैलती है। जिस खेत में शीत ब्लाइट हो तो उसमें ये ज़्यादा आने का चांस रहता है। और जिन खेतों की पीएच वैल्यू ज़्यादा हो, जो क्षारीय हो, जैसे पंजाब हरियाणा की ज़मीन जो है ना आठ के आठ से ऊपर है, तो उसमें ये ज़्यादा फैलता है। तो मैंने यूपीएल कंपनी का साफ Fungicide, जिसमें 12 परसेंट carbendazim और तिरसठ परसेंट mancozeb होता है, 500 ग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से पहले स्प्रे में यूज़ किया है। इस समय किसी बीमारी के कोई सिम्टम्स नहीं थे और नमी भी खेतों में ज़्यादा नहीं थी, आप देख ही रहे हो। आप चाहो तो 500 से 600 ग्राम अकेला mancozeb भी कर सकते हो। Antracol Fungicide भी पहले स्प्रे के लिए अच्छा है, 500 ग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से कर सकते हो। ये कॉन्टैक्ट Fungicide है। मैंने अपने पहले स्प्रे में दो चीज़ें और मिलाई हैं, ह्यूमी वी के पावर प्लस, इसमें humic acid, fulvic acid और potassium है। इससे पौधों की बढ़वार ज़्यादा होगी और पोषक तत्व, सारे पोषक तत्व मिलेंगे। दूसरी चीज़ इसमें मैंने Sagarika मिलाई है, ढाई सौ ग्राम, ढाई सौ मिलीलीटर प्रति एकड़ के हिसाब से मिलाया है, चालीस मिलीलीटर प्रति टैंक मिलाया है। इसमें सीवीड एक्सट्रैक्ट है, सारे पोषक तत्व थोड़ी थोड़ी मात्रा में, यह भी पौधों की हरियाली व बढ़ावार में सहायक होगी। बहुत अच्छी चीज़ है, पहले भी प्रयोग करता रहा हूँ। अब कल ना मैं 25 किलो यूरिया डालकर पानी लगा दूँ, कल पानी की बारी है, पहले ही डाल दूंगा 25 किलो। फिर पानी के बाद गीली वत्तर पर दो तीन दिन के बाद जल्दी ही 35 किलो यूरिया का छिट्टा कर दूंगा, जिससे कि वेजिटेटिव फेस में ग्रोथ में कोई कमी ना रहे। फिर जल्दी ही खेत भर जाएगा। और अगले हफ्ते क्या करूँगा, एन पी के बारह इकसठ जीरो आता है, जिसके अंदर इकसठ परसेंट फास्फोरस होता है, डेढ़ किलो प्रति एकड़, साथ में चिलेटेड जिंक सौ ग्राम प्रति एकड़ का एक स्प्रे कर दूंगा, दोनों को मिलाकर। इसमें फास्फोरस बहुत ज़रूरी है। आलू बैठने की शुरुआत जो है ना पंद्रह दिनों में चालू हो जाएगी, फास्फोरस इस समय हेल्पफुल रहेगा। बाकी आगे की बातें तो आपके साथ करता ही रहूँगा। आज के लिए इतना ही। मेरी ये वीडियो, मेरा यह प्रयास आपको सार्थक नज़र आता हो तो इसको लाइक कर दो, शेयर कर दो, सब्सक्राइब कर दो। Thank you ji.